कॉंग्रेस पत्याशी दीपक जोशी का चुनाव प्रचार करने खादेगाउ पहुझी प्रियंका गांधी ने विश्याल जनसभा को संबोधित किया प्रियंका गांधी ने कहा कि कॉंग्रेस की सरकार बनेगी तो हर महिने महिलाओं के खाते में 15 सो आएंगे वहीं कॉंग्रेस नेता सजन सिंग वर्मा ने कहा कि भाच्पा विधायक ने शेत्र को जुमे और शराप का अड़्डा बना दिया है दीपक जोशी ने भी विजेपी पर खुब हमला बोला और कहा भाच्पा नेता कहते हैं नर्बदे हर दारू भर चिलम भर प्रियंका गांधी कॉंग्रेस पत्याशी दीपक जोशी का समर्थन करने खाते गाउं पहुची जहां उन्होंने विशाल जनसभा को संबोधित किया प्रियंका गांधी की रैली में लोगों की भारी भीड देखने को मिली लोगों को संबोधित करते हुए प्रेंका गांथी ने कॉंग्रेस की सरकार बनने पर हर वचन को पूरा करने का वादा किया प्रेंका गांथी ने कहा कि कॉंग्रेस की सरकार बनेगी तो हर महिला की खाते में 1500 रुपे आएंगे 100 यूनिट बिजली प्री और 200 यूनिट पर बिजली बिल हाफ करेंगे किसानों का कर्जमाफ करेंगे कॉंग्रेस की ये घोषना है कि 1500 रुपय आपके खाते में हर महीने हम दलवाएंगे जनसभा में कॉंग्रेस नेता सजन सिंग वर्मा भारती जनता पार्टी पर खूब गरजे सजन सिंग वर्मा ने कहा कि भाजपा के वर्तमान विधायक ने शेत्र को शराब और जुए का अड़ा बना दिया है कॉंगेस पित्याशी दीपक जोशी ने कहा कि हम तीन वीजन पर काम कर रहे हैं पहला हम नर्वदा का जल हर खेत तक पहुचाएंगे दूसरा कुसाशन को समाप्त करके सुशाशन लाएंगे और तीसरा सिक्षा स्वास और रोजगार के शेत्र में काम करके शेत्र को प्रग नर्वदेहर जिंदगी भर पर यहां तो भाजपा के नेताओं ने इसे बदल दिया है यहां भाजपा नेताओं और कारिकरता कहते हैं नर्वदेहर डंपर भर बालू भर दारू भर और चीलम भर अब चीलम भरने वाली पार्टी को जनता बरदाश नहीं करेगी कहते हैं नर्वदा हर डंपर भर बालू भर दारू भर और आखिर में चीलम भर चीलम भर यह चीलम भरने वाले पार्टी के लोगों को अब यह जनता बरदाश नहीं करेगी यह पड़टे के साथ हैं हम आपको इस्वास दिलाते हैं संपूर्ण हमारा छेत्र आपके नेतत म मद्यपरदेश में एक अच्छी सरकार बनाकर आपके नित्तत में एक सफल सरकार बनाकर मानिक तवरलाज जी के नित्तत में और दिखुजा शिंग्जी के मार जख्यक्षन में इस प्रदेश को वापस Congress को सुपेंगे अच्छी है ना फिर खर्चा कर रही तूं हर महीने पै भाजपा सरकार भाजपा सरकार आप देख रहे हैं डखल न्यूर्ट